Good morning friends, BSc second year organic chemistry की यूनिट हम ले रहे थे कार्बोनिल कंपाउंड्स, और कार्बोनिल कंपाउंड्स में हमने एल्डिहाइड्स देखा और ketones देखा। आज हम देख रहे हैं एरोमेटिक ketones को बनाने की कुछ प्रिपेरेटिव मेथड्स। सबसे पहला मेथड है distillation of mixture of calcium benzoate and acetate yields acetophenone. यहाँ हम ले रहे हैं calcium benzoate C six H five C O O का होल ट्वाइस सी ए, और दूसरा हम ले रहे हैं कैल्शियम एसीटेट। इन दोनों का हम मिक्सचर ले रहे हैं और इसको यदि डिस्टिल करते हैं, हीटिंग करते हैं, डिस्टिलेशन करते हैं तो हमको मिलता है C six H five C O C S three acetophenone. यानी कि हम देख रहे हैं हमें मिल रहा है यहाँ पर एरोमेटिक कीटोन। इस C six H five C O C S three ये जो हमें मिला है इसका नाम है एसीटोफिनॉन और ये क्या है, एरोमेटिक कीटोन है। इसी तरह से नेक्स्ट हम ले रहे हैं कि कैल्शियम बेंजोएट, अगर हमने मिक्सचर, जैसे यहाँ पे हमने मिक्सचर लिया था कैल्शियम बेंजोएट का और कैल्शियम एसीटेट का, अगर हम ओनली कैल्शियम बेंजोएट ही लें, जैसे हम यहाँ ले रहे हैं C six H five C O का होल ट्वाइस सी ओ का होल ट्वाइस सी ए, तो ये है कैल्शियम बेंजोएट। और अगर हम मिक्सचर ना लेकर के सिर्फ सिंगली इसी कंपाउंड को लें और हीट करें तो हमें प्रोडक्ट के रूप में यहाँ पर मिल रहा है C six H five C O C six H five benzophenone, aromatic ketone है और बेंजोफिनॉन इसका नाम है। तो ये पहला मेथड हुआ कि एसीटेट्स या बेंजोएट्स से किस तरह से हम कीटोन, एरोमेटिक ketones बना सकते हैं। दूसरा मेथड है फ्रीडल क्राफ्ट्स एसाइलेशन। अगर हम बेंजीन को ट्रीट करें एसिटाइल क्लोराइड के साथ या एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ in presence of A L C L three या एल्यूमिनियम क्लोराइड, तो प्रोडक्ट के रूप में हमको मिलता है एसीटोफिनॉन। जैसे हमने यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमने क्या किया, ये बेंजीन लिया है और इसकी रिएक्शन हमने करवाई है किससे, acetyl chloride C S three C O C L से, और यहाँ पे A L C L three हमने लिया है, इसकी उपस्थिति में हम ये रिएक्शन करवा रहे हैं तो प्रोडक्ट के रूप में हमको क्या मिल रहा है यहाँ पर, एसीटोफिनॉन। और अगर हम एसिटाइल क्लोराइड की बजाय यहाँ पर ले रहे हैं बेंजोइल क्लोराइड, यहाँ हमने लिया था C S three C O C L और यहाँ हम ले रहे हैं C six H five C O C L, तो प्रोडक्ट के रूप में हमें मिल रहा है बेंजोफिनॉन। ये जो कंपाउंड है इसका नाम है C six H five C O C six H five benzophenone.
तो इस तरह से हम बेंजीन के एसिटाइलेशन के द्वारा या बेंजोइलेशन के द्वारा भी एरोमेटिक कीटोन्स को बना सकते हैं। तीसरा मेथड है बेंजीन विद कार्बोनिल क्लोराइड। यहाँ हम देख रहे हैं बेंजीन की रिएक्शन हम करवा रहे हैं, ये बेंजीन और इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं सी ओ सी एल टू, ये क्या है? कार्बोनिल क्लोराइड। इसके साथ हम in presence of aluminium chloride reaction करा रहे हैं तो प्रोडक्ट हमको क्या मिल रहा है? Benzophenone, C six H five C O C six H five, benzophenone. Next method है कि बेंजीन की रिएक्शन अगर हम A L C L three की प्रेजेंस में ही कार्बन टेट्राक्लोराइड से कराएं, सी सी एल फोर से कराएं, तो पहले हमें मिलेगा डाइक्लोरो कंपाउंड, जो अगर उसका हम डिस्टिलेशन करें, स्टीम डिस्टिलेशन अगर हम उसका करें तो हमें मिलेगा बेंजोफिनॉन। ये हमने यहाँ पर लिया बेंजीन और इस बेंजीन की रिएक्शन हमने करवाई सी सी एल फोर से in presence of A L C L three, तो हमें ये इस तरह से डाइक्लोरो कंपाउंड यहाँ पर में हमको मिला। और ये जो डाइक्लोरो कंपाउंड है इसको हम इस तरह से भी कह सकते हैं, मीथेन डेरिवेटिव अगर हम इसको मान लें तो हम कह देंगे कि वन वन डाइफिनाइल डाइक्लोरोमीथेन। तो ये जो डाइक्लोरो कंपाउंड हमको मिल रहा है इसका हमने क्या करवाया, स्टीम डिस्टिलेशन करवाया और हमें प्रोडक्ट के रूप में क्या मिला, बेंजोफिनॉन सी सिक्स एच फाइव, ये C six H five C O C six H five benzophenone. तो बेंजीन से हम कई मेथड से, जैसे एसिटाइलेशन से, जैसे बेंजोइलेशन से, जैसे सी सी एल फोर से रिएक्शन से, सी ओ सी एल टू से रिएक्शन से, इस तरह से कई तरह से हम एरोमेटिक कीटोन्स बना सकते हैं। नेक्स्ट मेथड है कैटालिटिक एयर ऑक्सीडेशन। हवा की उपस्थिति में या एयर की उपस्थिति में यदि हम ऑक्सीडेशन करवाएं तो इससे भी हम एरोमेटिक कीटोन्स बना सकते हैं। जैसे यहाँ हम ले रहे हैं इथाइल बेंजीन।